तो आज हम बनाने वाले हैं मटन नवाबी तो चलिए से बिनाना शुरू करते हैं तो यहां हमने ले लिया है एक किलो मटन इसमें सारे मिक्स पीसेश है अब हम इन सब को एक कूकर में ट्रांस्फर करेंगे हमें मटन को 50-70% कूक करना है तो हमें इसे ढखके तीन सीटी आने तक अच्छे से बॉइल करना है तो यहां हमने इसकी ग्रेवी के लिए मसाले ले लिये हैं जली इससे बनाना शुरू करते हैं तो यहां मैंने इसमें डाला है 4-5 चमश तेल अब तेल थोड़ा गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले तो यहां मैंने लिया एक टेबल स्पून जीरा 4-5 लॉंग, 4-5 हरी इलाइची, 2 बड़ी इलाइची 2 तीस पत्ते, 10-12 आले मिर्च, 2 तुकडे दाल चीनिके 1 स्टार फूल, 1 जावितरी सॉटे करना है, तो अब हम इसमें डालेंगे 5 बड़ी साइस के स्लाइस कटे हुए प्याज इसले हम अठ्छे से चलाएंगे इससे हमें ब्राउन होने तक चलाते रहना है तो जब तक ये प्यास फ्राइ होते हैं तब तक हम मसालो को पीस लेते हैं तो यहाँ मैंने एक मिकसर के जार में यहाँ पर लिया है 12-15 लेस्टन की कलिया, अद्रक, 10-12 हरी मिर्ची और अब हम इन सब को एक मिकसर के जार में डाल देंगे साथी हम इसमें डालेंगे आठ से दस बदाम साथ आठ काजू थोड़ा सा पानी साथ आठ काजू झाल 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 झाल